नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Study Endeavour में। Uttarakhand upper PCS all over PCS के लिए मेंस आंसर राइटिंग सेशन हो रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, उसका ये सेशन नंबर फिफ्थ है, ठीक है। तो आई होप आप आंसर राइटिंग लिख रहे होंगे जो भी क्वेश्चन हम आप, आपको दे रहे हैं। आपको जानकारी बता दूं, अगर आप नहीं हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं जिसका नाम है Study Endeavour. वहाँ पे हम डेली बेसिस पे आपको दो से तीन क्वेश्चन देते हैं जिसको आपको लिखना होता है और साथ-साथ में आपकी कॉपी, कॉपी को इवेलुएट करते हैं। हमारा Study Endeavour का चैट ग्रुप है, उस चैट ग्रुप पे आप एक दूसरे के साथ चैट भी कर सकते हैं, साथ-साथ अपनी जो कॉपियां हैं उसको अपलोड भी कर सकते हैं। एक चीज़, आप मेन ग्रुप के साथ तो जुड़िए ही जुड़िए, साथ-साथ चैट ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं। उसके अलावा जो हमारा जो एक और जो इनिशिएटिव है that is Uttarakhand का जो उत्तराखंड और इंटरनेशनल नेशनल जो करंट अफेयर है उन इशू को भी हम कवर करा रहे हैं, सो डेट जो करंट अफेयर वाला जो पार्ट है आपका वो भी क्लियर होते जाए। तो I hope आप हमारे साथ जुड़ते रहेंगे और साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए अभी तक हमने जो सेशन फोर में क्या क्या कराया है वो बता दें, तो हम बिल्कुल टॉपिक वाइज चल रहे हैं जो भी हमारा मेन्स का सिलेबस है। देखिए इंडियन एग्रीकल्चर वाला जो सेक्शन है वो मैं करा चुका हूँ। नाउ हम इंडियन इंडियन इंडस्ट्री वाले सेक्टर सेक्स, सेक्शन को कवर कराने जा रहे हैं। देखिए जिसमें ये एमएसएमई वाला जो सेक्शन है उसको आज हम कवर कराएँगे और उसी से रिलेटेड हमने यहाँ पे क्वेश्चन भी आपके लिए यहाँ पे रखा है। देखिए बहुत टाइम से क्वेरीज आ रही थी स्टूडेंट की, सर आप हिंदी में जो क्वेश्चंस हैं उसको नहीं देते हैं। तो नाउ हमने बहुत मेहनत करने के बाद अपने जो क्वेश्चंस हैं आपके लिए हिंदी में भी रखी है। अब भी, अब जाके भी आप अगर क्वेश्चंस के आंसर नहीं लिखते हैं तो फिर क्या ही कहें। और अगर आपको हमारी जो ये मेहनत लगती है ये जेन्युइन लगती है, ठीक है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे क्या होता है कि हमें मोटिवेशन मिलता है और लगातार काम करने का एक जज्बा भी हासिल होता है। तो मैं आशा करता हूँ आप सभी लोगों से कि आप मुझे एक मोटिवेशन देंगे, सो डैट इसी तरीके से मैं आपके लिए क्वेश्चन लेते आऊँ। तो चलिए आज एमएसएमई वाला जो एक क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे कि क्या है। बट उससे पहले आप सभी को पता है आज चौदह अप्रैल है, डॉक्टर बाबा साहब की जयंती है, तो उससे इस उसी से रिलेटेड हमने यहाँ पे एक क्वेश्चन रखा है। तो जो पहला क्वेश्चन है, discuss the contribution of doctor Baba Saheb Ambedkar in bringing right of Dalits and marginal community in the country, ठीक है। तो देश में दलित और हाशिए पर पड़े समुदाय के अधिकारों को लाने में डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का योगदान की चर्चा करें। तो इस क्वेश्चन को आपको खुद से लिखना है, जो भी आपके जो पॉइंट्स होंगे उनको खुद से लिखना है और कॉपी अपलोड कर देनी है। नाउ जो हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो डिस्कस है ये सेकंड वाला क्वेश्चन जो कि एमएसएमई सेक्टर के बारे में है। तो यहाँ पे लिखा है कि जो पोटेंशियल है एमएसएमई सेक्टर का वो क्या है, और साथ-साथ में डिस्कस करना है कि जो चैलेंजेस है एमएसएमई सेक्टर से वो क्या है, ठीक है। तो यही देखेंगे हम इसमें। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है हिंदी में भी। तो जो भी आपका जो मीडियम है उसमें आप क्वेश्चंस को ज़रूर लिखिए। और चलिए अब डिस्कशन करते हैं। देखिए जो डिस्कशन होगा वो इंग्लिश में ही होगा, आप चाहे तो हिंदी में अपनी कॉपियाँ लिख सकते हैं, इसको ट्रांसलेट करके अपना आंसर लिख सकते हैं। देखिए सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन बताया था, देखिए इंट्रोडक्शन में दो तरीके होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था। First thing is definition wise और सेकंड थिंग is data, और तीसरे तरीके से एनेक्डोट से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डेटा से लेके स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए एमएसएमई सेक्टर से हमारे पास बहुत सारे डेटा है। देखिए आप इस तरीके से अपने आंसर को स्टार्ट कर सकते हैं कि जो एमएसएमई का जो सेक्टर है उसका जो जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन है बहुत ज़्यादा है, that is 37.5, ठीक है। वहीं अगर हम देखें जो एमएसएमई सेक्टर का जो एमएसएमई सेक्टर है उसका जो एक्सपोर्ट में जो शेयर है वो लगभग 40% के आसपास है। वहीं जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है वो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली 11 करोड़ लोगों को रोजगार देता है आफ्टर एग्रीकल्चर सेक्टर, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने आंसर को स्टार्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमसे पूछा गया था कि क्या ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो एमएसएमई सेक्टर से एसोसिएटेड है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम्स की बात करेंगे। देखिए जब भी आप ना लिखो ना क्वेश्चंस को, तो देखिए जो ये वर्ड है ना प्रॉब्लम, ये अपने आप में एक प्रॉब्लम है। तो कभी भी आप जब क्वेश्चन का आंसर लिखते हो ना तो प्रॉब्लम वर्ड मत लिखिए, आप लिखिए चैलेंजेस वर्ड, ठीक है। आप लिख सकते हैं चैलेंजेस की what are the challenges of the MSME sector, ठीक है। तो वहाँ पे जब आप मेंस का जो आंसर राइटिंग लिखते हैं, जो आपकी जो वर्ड आप पिक कर रहे हैं उन वर्ड्स का भी बहुत महत्व होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। ना यहाँ पे एमएसएमई के चैलेंजेस हम देखते हैं। सबसे पहले absence of adequate and timely banking finance. देखिए बहुत सारे एमएसएमई सेक्टर ऐसे होते हैं जिनको क्रेडिट नहीं मिल पाता है इंस्टीट्यूशन से, जिसकी वजह से वो अपनी जो ग्रोथ है वो आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। Second thing is market knowledge. अभी भी ऐसे बहुत सारे एमएसएमई सेक्टर्स हैं विच लैक्स इन नॉलेज, जिसकी वजह से वो अपना स्केल अप नहीं कर पाते हैं। Third thing is lack of infrastructure. आप सभी को पता है जब हमारे पास क्रेडिट नहीं होगा तो हम इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से कर पाएंगे, और इंफ्रास्ट्रक्चर है भी तो वो उतना अच्छा नहीं है कि हम <clears throat> बड़े-बड़े जो सेक्टर्स हैं उनकी बराबरी कर पाएँ। Second thing is non availability of suitable technology. देखिए टेक्नोलॉजी तो होना ही ज़रूरी है। अगर आपको अपने जो प्रोडक्ट्स है उसको स्केल अप करना है तो आपके पास एक सुटेबल टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, सो that कि आप चीज़ों को स्केल अप कर पाएँ। इसके अलावा लो प्रोडक्शन कैपेसिटी, टेक्नोलॉजी नहीं होगी तो साफ और सीधी बात है कि जो आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी होगी वो भी कम हो जाएगी। इसके अलावा इनइफेक्टिव मार्केट स्ट्रेटेजी। देखिए जो बड़े-बड़े सेक्टर होते हैं, जैसे आपने देखा होगा गूगल हो गया, एप्पल हो गया, ये जो इनकी जो जैसे कि अमेजन हो गया, इनकी जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती है, इसीलिए ये इतने बड़े लेवल पे आज खेल पा रहे हैं। जबकि एमएसएमई सेक्टर क्या होता है, उसके पास क्रेडिट कम होता है, प्रोडक्शन कैपेसिटी ज़्यादा कम होती है। अब देखिए क्रेडिट कम होगा तो आप सभी को पता है मार्केट स्ट्रेटेजी किस तरीके से लगाएगा वो। साथ साथ में उनके पास एक्सपर्ट की कमी रहती है। एक्सपर्ट्स की कमी रहने के बावजूद क्या होता है कि जो मार्केट स्ट्रेटेजी अच्छे से नहीं लग पाते हैं और फिर उसके बाद अपने प्रोडक्ट को आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। इसके बाद ये देखिए जो लेबर्स लॉ है, देखिए बहुत, देखिए हमारे पास आपको पता है कि 44 से ज़्यादा लेबर लॉस थे, क्योंकि देखिए ये लेबर जो है कंकरेंट इशू है, तो कुछ सेंटर के लॉ लगते हैं, कुछ स्टेट के लॉ लगते हैं, जिसके बाद क्या होता है जो ये लेबर लॉज होते हैं वो बहुत ज़्यादा कम्बरसम हो जाते हैं। कम्बरसम मतलब बहुत ज़्यादा जटिल हो जाते हैं। और इसमें क्या होता है कि जो एमएसएमई सेक्टर्स के जो ओनर्स हैं उनको बहुत बड़ा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। बट अभी गवर्नमेंट ने इन लेबर लॉज को कोडिफाई करने की कोशिश करी है, which is very welcome step, ठीक है। नाउ जो लास्ट वाला है, non availability of skill labour at affordable cost, ठीक है। हमारे कंट्री में ना जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है that is for the skilled labour. इसीलिए आपने देखा होगा कि जो गवर्नमेंट है वो वोकेशनल ट्रेनिंग करा रही है, अलग-अलग तरीके से ट्रेनिंग करा रही है। तो स्किल्ड लेबर की आज की डेट में बहुत ज़्यादा कमी है, और स्किल्ड लेबर अगर है तो अगर है भी तो उनकी, उनकी जो कॉस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा है, मतलब एमएसएमई सेक्टर्स को अफोर्डेबल कॉस्ट पे स्किल्ड लेबर नहीं मिल पाते। तो ये बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो एमएसएमई सेक्टर हमारी झेल रही है, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपने क्वेश्चन के आंसर को लिख सकते हैं। जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं वो भी इसी तरीके से अपने आंसर को लिख सकते हैं, इसी को हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए एमएसएमई सेक्टर में कौन-कौन से ऐसे सुधार हैं जिन, जिनको गवर्नमेंट ने किया है। देखिए एमएसएमई सेक्टर देख आप सभी को पता है, जैसे कि आफ्टर एग्रीकल्चर ये जो सेक्टर है ये सेक्टर कंट्रीब्यूशन करता है हमारे एम्प्लॉयमेंट में। और एक चीज़ बता दूं मैं आपको कि लगभग 11 करोड़ पीपल्स को ये रोजगार देता है। इसके अलावा देखिए जो एमएसएमई सेक्टर है वो लेबर इंटेंसिव है। लेबर इंटेंसिव जानते हैं आप? लेबर इंटेंसिव का मतलब है कि ये एक ऐसा सेक्टर है जो लेबर्स को क्या करता है, एकोमोडेट करता है। जितने लेबर हैं वो वहाँ जाके अपने को एम्प्लॉयमेंट मतलब अपने लिए एम्प्लॉयमेंट ढूंढ सकते हैं, और लेस स्किल लेबर भी अपने को एम्प्लॉयमेंट ढूंढ सकते हैं एमएसएमई सेक्टर में। तो ये एक लेबर इंटेंसिव होने के कारण क्या होता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करता है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है इसको क्या किया जाए, मजबूत किया जाए, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और बता देता हूँ, जो देखिए कि एमएसएमई सेक्टर क्यों इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को भी बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगी, बताऊँगा कि what are the steps taken by the government. देखिए सबसे पहले एमएसएमई सेक्टर क्यों इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैं आपको देखिए यहीं पे बता देता हूँ मैं आपको। देखिए एमएसएमई सेक्टर इंपॉर्टेंट क्यों है, सबसे पहले जैसे कि मैं बता चुका हूँ आपको, it is a labour intensive. अगर लेबर इंटेंसिव है तो लेबर को एकोमोडेट अच्छे से कर पाएगा, लोगों को रोजगार दे पाएगा, ठीक है। First thing is this. Labour intensive के साथ साथ क्या होता है कि जो ये एमएसएमई सेक्टर है, ये जो रूरल इकोनॉमी है ना, इस रूरल इकोनॉमी को भी क्या कर सकता है, इंक्रीज कर सकता है, है ना, क्योंकि जो रूरल्स जो पीपल्स हैं उनको एम्प्लॉयमेंट मिलता है, जिसके कारण रूरल इकोनॉमी बढ़ सकती है। साथ साथ जो एमएसएमई सेक्टर है इसमें वुमेंस का भी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है, वुमेंस को भी एम्प्लॉयमेंट मिलता है, जिसकी वजह से वुमेंस का भी एम्पावरमेंट यहाँ पे हो जाता है। इस तरीके से आप अपने क्वेश्चन में लिख सकते हैं। साथ साथ में देखिए एग्रीकल्चर में आपको सभी को पता है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट होता है। अब डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है इस चीज़ को कभी और डिस्कस करेंगे, बट जो वो अनडिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है कहाँ पे रूरल सॉरी एग्रीकल्चर सेक्टर में, उसको वो ट्रांसफ़र कर सकता है यहाँ एमएसएमई सेक्टर में। तो employment other than agriculture sector आप लिख सकते हैं, employment other than agriculture sector, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो हमारा एमएसएमई सेक्टर्स है, it can contribute, contribute in the Atmanirbhar Bharat. तो आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है हमारे प्राइम मिनिस्टर का, इस चीज़ को भी ये पूरा कर सकता है। इसके अलावा देखिए जो कंट्रीब्यूशन है, देखिए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने या हमारी गवर्नमेंट ने एक सपना रखा है कि we will become a five trillion economy, है ना, हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनेंगे। तो वो फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी को बनाने में जो एमएसएमई सेक्टर्स है इसका कंट्रीब्यूशन हो सकता है, ठीक है। तो contribute in the five, contribution in the five trillion economy में, ठीक है, to make a five trillion economy of India. इस तरीके से आप चीज़ों को लिख सकते हैं। सो ये हो गया कि क्या इंपॉर्टेंस है एमएसएमई सेक्टर के, ठीक है। अब चलते हैं कि what are the steps taken by the government. देखिए ये सारे स्टेप्स लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा एमएसएमई सेक्टर को बनाने के लिए। साथ साथ में आप सभी को पता है कि एमएसएमई सेक्टर से प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा गया था उत्तराखंड <coughs> अपर पीसीएस के, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि जो एमएसएमई सेक्टर है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो these are the steps which have been taken by the government. यहाँ पे आप देख सकते हैं लेबर रिफॉर्म्स ला चुकी हैं गवर्नमेंट, ठीक है, जिसमें श्रम सुविधा पोर्टल्स हैं, ठीक है। लेबर रिफॉर्म्स कोडिफाई कर चुकी हैं, चार, <clears throat> चार सेक्टर में कोडिफाई कर चुकी है लेबर लॉ को। इसके अलावा जो हमारी गवर्नमेंट थी वो मुद्रा स्कीम लेके आई थी, जिसमें शिशु किशोर करके यहाँ पे आपको क्रेडिट दिया जाता था एमएसएमई सेक्टर को। फिर उसके बाद यूएएम उद्योग आधार मेमोरेंडम था। उसके बाद एस्पायर स्कीम लेके आई थी जहाँ पे प्रमोशन होगा इनोवेशन का, ठीक है, किसमें, रूरल इंडस्ट्री एंड एंटरप्रेन्योरशिप में। उसके बाद Sphurti, this is very important scheme of fund for regeneration of traditional industry. जो हमारी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज हैं उन ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ में फंड दिया जाए, ठीक है, सो that ये रिजनरेट हो पाए। इसके अलावा स्टैंड अप इंडिया भी यहाँ पे गवर्नमेंट लेके आए थे। इसके अलावा जैसे कि हमने बताया जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है that is the credit supply to the MSME sector. जब तक क्रेडिट सप्लाई किसी इंडस्ट्री को नहीं जाएगी तब तक वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, स्केल अप नहीं कर पाएगा, टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर पाएगा, साथ साथ में इनोवेशन भी नहीं ला पाएगा। सो it is important कि हम अच्छे से क्रेडिट सप्लाई कर पाए हमारे एमएसएमई सेक्टर को। That's why government come, come up with the credit guarantee scheme. Credit guarantee scheme में क्या होगा कि गवर्नमेंट बोलेगी कि भाई आप इस एमएसएमई सेक्टर को लो-, लोन दे दो विदाउट एनी कोलेटरल, अगर ये डिफॉल्ट करेगा तो we will give you loans, ठीक है, in the of the behalf, in the behalf of, अ, जो भी ये एमएसएमई को आप लोन दे रहे हैं। इसके अलावा क्रेडिट लिंक्ड कैपिटल सब्सिडी, ठीक है, जिसकी नोडल एजेंसी सिडबी है, नाबार्ड है, फिफ्टी परसेंट कैपिटल सब्सिडी दी जाती है, ठीक है। इसके अलावा क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाए गए हैं जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, कॉमन फैसिलिटी सेंटर्स दिए जाएँगे, ठीक है। इसके अलावा ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। इसके अलावा अवेयरनेस डेवलप की, डेवलप्ड की गई है आईपीआर सेक्टर में। आईपीआर क्या होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में, ठीक है। अभी एक रिपोर्ट आई थी कि पहली टाइम्स ऐसे हुआ है कि ग्यारह सालों में पहली टाइम्स ऐसे हुआ है जहाँ पे हमारे इंडियन डोमेस्टिक्स, डोमेस्टिक लोगों ने ज़्यादा अप्लाई किया है पेटेंट के लिए एज़ कंपेयर टू जो बाहर के लोग हैं। सो ये बहुत अच्छी बात है, इससे ये साफ पता चलता है कि हमारे इंडिया में भी इनोवेशन हो रहा है। और आप सभी को पता है अभी इंडिया की जो इनोवेशन जो रैंक इंडियन ये क्या बोलते हैं ग्लोबल इनोवेशन जो रैंक थी उसमें 46 रैंक थी, which is quite very good, ठीक है, जिसमें हमने 35 का उछाल किया था, 35 रैंक का उछाल किया था। तो इंडिया धीरे धीरे एक डेवलपिंग कंट्री से डेवलप नेशन की तरफ जा रहा है। पर देखिए आप सभी को पता है कि किसी भी चीज़ को करने में टाइम लगता है, ठीक है, तो धैर्य बनाने की ज़रूरत है और धीरे धीरे चीज़ों में सुधार लाने की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको बताई है। I hope चीज़ों को आप बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। जो ये चीज़ें यहाँ पे लिखी गई थी इस चीज़ को आप अपने क्वेश्चंस अपने आंसर्स में लिख सकते हैं, यहाँ से पढ़ सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं, इस पर स्टडी कीजिए। इस तरीके से आपका जो ये टॉपिक है ये भी कवर होता जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको लगा कि जो ये चीज़ें मिल रही है आपको ये जेन जेन्युइन मिल रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ-साथ में जो आपके दोस्त हैं उनको भी शेयर कीजिएगा, जिससे भी उनको भी फ़ायदा हो सके। देखिए आप सभी लोग बोलेंगे कि सर हम आप पे विश्वास कीजिए कैसे कर सकते हैं। देखिए मैं जैसे आपको पहले भी बता चुका हूँ कि मैं ऑलरेडी दो मेंस दे चुका हूँ यूपीएससी के, ठीक है, हो नहीं पाया वो अलग बात है, आगे हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है। बट जो भी मैं आपको गाइडेंस दे रहा हूँ अगर आपको लगेगा जेन्युइन है तभी आप सब्सक्राइब कीजिए, नहीं तो यूट्यूब पे बहुत अदर चैनल है आप वहाँ पे जा सकते हैं। दो हमारा ये अभी छोटा चैनल है, बट देखिए जो क्वालिटी कंटेंट है वो आपको पूरा मिल रहा है, ठीक है, क्वालिटी में कहीं भी कम नहीं है। देखिए जिनके चैनल आज ग्रो हो गए उनके भी कभी कम कम सब्सक्राइबर रहे होंगे, बट सब्सक्राइबर से I think उतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। मेरा जो मेन मकसद है क्वालिटी कंटेंट देना, अगर सब्सक्राइबर नहीं भी होंगे, अगर दो बच्चे भी पढ़ रहे होंगे उनको क्वालिटी कंटेंट मैं दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद दोस्तों।